Hello friend, welcome back to Mahadev ki Jyoti. आज मैं आपके लिए ऐसी चीज़ लेके आई हूँ, अगर इसे आपने बचा लिया ना तो आपका मतलब बहुत सारा पैसा तो बचेगा ही, साथ में बहुत ही ये यूज़फुल होने वाला है, क्योंकि इसे हम रोज़ ही यूज़ करते हैं और इसके बिना हमारा मतलब जीवन अधूरा ही है, समझ लीजिए। इसका हमारे रोज़ ज़रूरत पड़ती है और इसमें हम बहुत सारे पैसे यूज़ मतलब बहुत सारे पैसे इन्वेस्ट करते हैं, बहुत सारे पैसे वेस्ट करते हैं। तो आपको क्या करना है कि इस वीडियो को लास्ट तक देखना है, पूरा देखना है, जिससे आपको सही से ये समझ में आए और इसको आप ज़रूर एक बार बना के ट्राई कीजिएगा। और अगर आपको अच्छा लगे वीडियो तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना, वीडियो को लाइक भी कर देना। और ये बिल्कुल एकदम ज़ीरो कॉस्ट में बन के रेडी होगा। और आपके घर में छोटे बच्चे या बड़े बच्चे आप भी हो तो ये आपको बहुत ही यूज़फुल होने वाला है, बहुत ही यूज़ आने वाला है। तो आपके घर में हर किसी के घर में इस तरह के पेपर्स तो पड़े ही रहते हैं, कॉपी वगैरह के। तो आप इसको क्या करिए, इस तरह से चौकोर चौकोर में जैसे वीडियो में बता रही हूँ ना, इस तरह से कट कर लीजिए। और क्या होता है कि हमारे घर में इस तरह से शैम्पू हम यूज़ करते हैं तो थोड़ा बहुत बच जाता है तो वो इधर उधर फेंकता फिरता है। तो आप उसको क्या कीजिए कि पेपर के ऊपर दो दो बूंद थोड़ा थोड़ा सा डालते जाइए, ज़्यादा नहीं डालना, बस थोड़ा थोड़ा डाल दीजिए। ये मैंने ज़्यादा डाल दिया था, इससे कम भी अगर आप डालोगे तो भी ये बहुत ही अच्छा बन के रेडी होगा और ये आपके इतने काम आएगा। अगर आपने वीडियो को लास्ट तक देख लिया ना तो आप ज़रूर कहोगे कि वाह, ये पहले आप मुझे क्यों नहीं पता था, इतने सारे मैं पैसे बचा सकती थी। और इसमें हम बहुत ही ईजीली ये बहुत ही अच्छा चीज़ बन के रेडी होगा। तो बस आपको वीडियो को लास्ट तक देखना है और अगर आपको वीडियो अच्छी लगे ना तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना। तो देखिए शैम्पू को इस तरह से उंगली से या फिर ब्रश से आप फैला लीजिए और फिर इनको ड्राई होने के लिए रख सकते हो या फिर आप इनको ऐसे भी यूज़ कर सकते हैं। तो और जितने भी सारे आपके पास, एक देखिए इतना सा थोड़ा सा उसमें शैम्पू था, उसमें कितने सारे बन गए हैं। अगर आपके पास शैम्पू छोटे छोटे बचते हैं तो आप ये रख कर सकते हो ऐसे, मतलब हमारे पास इधर उधर फेंकते फिरते हैं। कभी कभी हम शैम्पू लेते हैं और बालों में से ये बच जाता है तो वो इधर उधर फेंकता फिरता है, निकलता फिरता है। तो आप क्या कीजिए कि तुरंत ये बना लीजिए जो कि आपके बहुत ही काम आएंगे और इससे आपके बच्चे तो एकदम खुशी हो जाएंगे। तो आप इसे नए शैम्पू से भी बना सकते हो, ऐसा नहीं है कि आपके पास शैम्पू नहीं बच रहा है, आप बोतल लाते हो तो आप बिना बोतल के वाले, बोतल वाले से भी बना सकते हो। और इसके लिए आप कोई भी शैम्पू यूज़ कर सकते हो, जैसे कि आप जैसे जो भी शैम्पू घर में यूज़ करते हो वो लीजिए और बस देखिए इस तरह से इसे ये हमारा paper shop बन के रेडी हो जाएगा। आप इन्हें सुखा के रख लीजिए, अपने बच्चों को दे दीजिए स्कूल वगैरह ले जाने के लिए, पॉलीथिन में रख मतलब उसमें डब्बी में रख कर, तो वो स्कूल में भी इसको यूज़ कर सकते हैं। और देखिए घर पे भी कभी-कभी हमारे बच्चे क्या करते हैं कि हाथ हैंड वॉश करने में नाटक करते हैं, तो आप क्या कर सकते हो, ऐसे वाले ऐसे वाले कुछ हैक कर लीजिए जिससे कि आपके बच्चे मज़े मज़े में ही हाथ हाथ को हाथों को धो ले और आपसे मतलब बार-बार कहना नहीं पड़े, क्योंकि ऐसा कुछ नया नया करते हैं तो बच्चों को बहुत पसंद आता है और वो खुद ही हाथ पैर धोने लगते हैं, कहने की ज़रूरत नहीं पड़ती। वैसे भी साबुन से हाथ बच्चों को धोने में बहुत मज़ा आता है। वो क्या करते हैं कि साबुन को बहुत देर तक इधर उधर करते रहते हैं। तो आप पेपर अगर यूज़ करते हो तो बस उतना ही शैम्पू आपका लगने वाला है जितना आप मतलब यूज़ होता है। और आप अगर साबुन, शैम्पू या फिर हैंड वॉश का यूज़ करते हो तो ज़्यादा निकल जाता है, कम निकल जाता है। तो ऐसा हमारे साथ होता है। तो आप क्या कीजिए, इस तरह का हैक कर लीजिए और आपको घर में स्टोर करके रखना है तो आप इस तरह की क्लॉथ पिन में फंसा के रख दीजिए और छेद में मतलब रस्सी वगैरह बाँध के इसको फंसा दीजिए। ये बहुत ही अच्छा इजी टू कैरी हो जाएगा। तो देखिए दूसरा हैक देख लेते हैं, दूसरा वाला ट्रिक। तो देखिए इस तरह के सा, साबुन हम घर में, हर किसी के घर में साबुन तो आता ही है और हम साबुन का, साबुन तो हम यूज़ कर लेते हैं पर ये रेपर ऐसे ही फेंक देते तो आप इसको फेंको मत ही। इसका बहुत ही अच्छा एक यूज़ मैं आपको बताऊँगी। बस आपको वीडियो मैं बार बार इसलिए कहती हूँ कि आप वीडियो को आधा ही छोड़ के चले जाते हो, इससे आपको पूरा नॉलेज तो मिलता ही नहीं है और आप बाद में आकर इधर ऐसे वैसे कमेंट करते हो। तो अगर आप वीडियो को लास्ट तक देखोगे तो आपका भी बेनिफिट होगा, मेरा भी होगा। तो बस देखिए इस तरह से इसको भी ऐसे मतलब फोल्ड करते जाइए और काटते जाइए। जो अंदर का रेपर होता है ना, आप उसको यूज़ करिए क्योंकि उसमें बहुत ही अच्छी खुशबू भी होती है और अच्छा भी मतलब ये एकदम वैसा वाइट वाइट होता है। तो बस आप क्या करिए कि इस तरह से काटने के बाद एक, एक कुछ भी मग्गे में या कुछ में भी साबुन ले मतलब पानी ले लीजिए और पानी में सारे पेपर्स को इस तरह से डाल दीजिए, डाल के साबुन में इसको थोड़ा थोड़ा सा लगा दीजिए। इनमें साबुन जितने भी आपको चाहिए एक पेपर्स मतलब एक साबुन के पेपर्स रेपर्स में आपके बहुत सारे बन जाएँगे और आप दिन मतलब दो तीन दिन इसको आराम से यूज़ कर सकते हो। और जब हम साबुन से ऐसे हाथ धोते हैं, बच्चों को साबुन हाथ धोने के लिए देते हैं तो वो बहुत देर तक खेल करते रहते हैं। साबुन तो हमारे गलता ही, साथ में बच्चों को सर्दी खांसी भी हो जाती है। तो आप इस तरह के रेपर्स का यूज़ कीजिए और बड़े भी इसका कर सकते हैं यूज़। क्या होता है कि हम इधर उधर साबुन से गंदे हाथ लगाते हैं और फिर वही जम्स हमारे साबुन में डबल से हमारे हाथों में आ जाते हैं। तो आप इस तरह के पेपर सोप्स बना के रख लीजिए और जब आपको हैंड वॉश करना है, एक साबुन एक पेपर लीजिए, हैंड वॉश कर लीजिए। इससे आपके जम्स भी नहीं होंगे साबुन में और आपका ये अच्छा भी हो जाएगा। बस इसे स्टोर करके रख लीजिए। इससे आपके बहुत सारे पैसे तो बचेंगे ही, साथ में टाइम भी बचेगा। जब भी हम बच्चों को कहते हैं कि हैंड वॉश कर लो तो वो बच्चे अपना अपना टाइम वेस्ट करते रहते हैं, वहीं पे लगे रहते हैं साबुन से हाथ धोने के लिए। आपका साबुन तो गलता ही, साथ में बच्चों को सर्दी हो से सर्दी खांसी होने का भी डर रहता है क्योंकि अभी ठंड का मौसम आ चुका है तो बच्चे वैसे ही सर्दी खांसी उनको हो जाती है और पानी के कनेक्शन में रहेंगे तो और भी ज़्यादा हो जाएगी। तो आप इस तरह के पेपर सोप्स बना के रख लीजिए। आजकल ये मतलब मार्केट में भी मिलते हैं, पर जब हम घर पे ही बना सकते हैं तो क्यों पैसे खर्च करना है। वो कहते हैं ना, मैं हर वीडियो में आपको बताती हूँ कि जो चीज़ अपने बनाए चीज़ों में खुशी होती है वो और किसी भी चीज़ में नहीं होती है।
तो देखिए बातों ही बातों में सारे पेपर्स में साबुन लग गए। आप एक ही साइड भी लगाना चाहते तो एक ही साइड साबुन लगाइए और इनको इस तरह से सुखाने के लिए।
इसे आप धूप में तो सुखा ही सकते हो, साथ में पंखे वगैरह में भी ये सूख जाते हैं और सूखने के बाद ये बहुत ही अच्छे हो जाते हैं, एकदम सूखे सूखे। और बस सुखाने के बाद आपको क्या करना है कि इनको एक डब्बी में भर के रख दीजिए। आप अपने बच्चों को ये दे सकते हैं स्कूल वगैरह में ले जाने के लिए, क्योंकि मैं मानती मतलब स्कूल में बच्चे ले जाते हैं इस पेपर सोप्स, तो आप घर पे ही पेपर सोप्स बनाकर बच्चों को दे दीजिए। और एक उठाकर वो मतलब ये इस तरह से इजी टू कैरी भी हो जाता है बच्चों के लिए छोटे छोटे पीसेज में। और देखिए कितना मतलब अच्छा भी लग रहा है और आप इसको बच्चे को दे दीजिए, वो हैंड वॉश कर लेगा और आप घर में भी इसको यूज़ कर सकते हैं। तो आपको वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना, वीडियो को लाइक कर देना और एक प्यारा सा कमेंट भी कर देना। और नेक्स्ट वीडियो आपको क्या चाहिए वो भी मुझे बता देना, जिससे मुझे आइडिया हो जाए। और देखिए कितना अच्छा हमारा शॉप बन के रेडी हुआ है। बस एक ही तरफ हमने साबुन लगाया था और बहुत ही ये फ़ैन कर रहा है, इससे सारा मेल निकल जाएगा। तो देखिए आप भी ऐसे मतलब पेपर शॉप्स बनाइए, यूज़ कीजिए और मुझे ज़रूर बताइएगा अपना जैसे कि आपका बना कैसा बना। तो बस वीडियो को लाइक कर दीजिए।